वहीं भारी बारिश के बाद odisha में आलू संकट बढ़ गया है। odisha के बॉर्डर पर पश्चिम बंगाल से आने वाले आलू के कई ट्रक खड़े हुए हैं। पूर्व सीएम नवीन पटनायक ने ममता बनर्जी को इसमें हस्तक्षेप करने की अपील की है।
odisha में भारी बारिश की वजह से आलू की सप्लाई में कमी आ गई है, जिससे बाजार में आलू की कीमतें अचानक से बढ़ गई हैं और आम जनता को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। उड़ीसा के पूर्व मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने इस संकट पर पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को पत्र लिखकर हस्तक्षेप करने की अपील की है। लेटर में पटनायक ने कहा है कि, कि मुझे मीडिया से पता चला कि आलू से लदे ट्रकों की लंबी कतारें पश्चिम बंगाल उड़ीसा सीमा पर इंतजार कर रही हैं। मैं आपसे अपील करता हूं कि कृपया इस मामले पर हस्तक्षेप करें और उड़ीसा को आलू की सप्लाई सुनिश्चित करें। वहीं उड़ीसा सरकार ने हालात को संभालने के लिए यूपी से आलू खरीदने पर बातचीत शुरू कर दी है। उड़ीसा के खाद्य आपूर्ति मंत्री कृष्ण चंद्र पात्रा ने अधिकारियों को निर्देश दिया है कि जो भी कारोबारी आलू को महंगे दामों पर बेच रहे हैं, उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। उड़ीसा में इस वक्त थोक मार्केट में आलू के दाम छब्बीस रुपए प्रति किलो हैं। ग्राहकों को पैंतीस रुपए प्रति किलो के दर से ज्यादा नहीं मिलना चाहिए, जबकि राज्य में आलू की कीमत पचास रुपए प्रति किलो से ज्यादा में बिक रहा है।